Hi friends, welcome to Oxytix Technologies YouTube channel Guys, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही interesting topic के उपर और बहुत ही ignored चीज के उपर जो के हम अपनी आम जिंदगी के अंदर करते हैं specially जो electronics के field से लोग तालुक रखते हैं उनके लिए मैं ये video बना रहा हूँ So friends, आज हम बात करेंगे soldering fumes के उपर या फिर soldering smoke भी इसको कहा सकते हैं वह वला smoke या वह वले fumes जो आप soldering करते हुए निकलते हैं या निके वह धूँआ जो soldering करते हुए emit होता है तो आज मैं आप सही इस बारे में discuss करूँगा और आपको बताऊंगा logic के साथ के वह हमारे health के लिए खतरनाक हो सकता है पहले तो मैं आपको बता दूँ के जी हाँ बिलकुल खतरनाक है वह और किस हाथ तक है आज हम यह discuss करेंगे और किस तरह से उसे हम बच सकते हैं उसके जो harmful effects हैं उसे हम किस तरह से बच सकते हैं आज हम इन चीजों को discuss करेंगे सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूँ कि जो हमारी solder wire होती है वो बनती है lead, tin और flux के mixture के साथ it means that it is a mixture of lead, tin and flux lead और tin का तो आपको पता है कि यह दोनों metals है और जो flux होता है वो as a wetting agent काम करता है हमारी soldering wire के अंदर ताके जो हमारे connections हैं between the components और जो भी हम connections करते हैं during soldering वो clean हो और उनके अंदर सफाई हो तो अब हम बात करते हैं lead की और tin की जो के main चीजे हैं, जो main metals हैं जो use होती है हमारी soldering wire के अंदर 60% जो है वो soldering wire के अंदर हमारी तीन यूज किया जाता है, इसके इलावा 40% है वो lead यूज किया जाता है इसके इलावा आपको मैंने जैसे बताया flux इसके अंदर use होता है जो के as a wetting agent, as a mixture use होता है अब मैं आपको यह बता दूँ कि जो soldering होती है, वो होती है आम तोर पे 400 degree centigrade to 450 degree centigrade जबके जो boiling temperatures है lead के और tin के, वो मैं आप से अब discuss करता हूँ tin का boiling temperature है, वो बहुत ज्यादा है 2603 यानि के 2600 degree centigrade के करीब इसके इलावा, जो lead का temperature है boiling temperature वो round about है 1700 degree centigrade तो it's not possible के जब आप soldering करते हैं तो आपका जो lead और tin का जो mixture है वो boil होता है और उससे धुआ निकलता है धुआ actually निकलता है flux से flux boil होता है, उससे धुआ निकलता है क्यूंकि आप जानते हैं कि जो भी चीज़ जब धुआ निकलना शुरू होता है जिस भी metal के अंदर से, जिस भी चीज़ के अंदर से जब वो boiling टेमपरेचर तक जाती जब वो boil होना शुरू होती है तब भी उसके अंदर से धुआँ या fumes निकलना शूरू होता है तो वो just melt होते हैं किसी हाथ तक melt होते हैं यानि के जो lead और tin यूज होते हैं जब हम soldering का रहे होते हैं किसी हाँ तक मेल्ट होते हैं लेकिन बॉयल नहीं होते हैं अब मैं आपको यह बता दूं कि यह किस तरह से जो फ्लक्स है हमारे लिए हामफुल है अच्छली जब फ्लक्स बॉयल होता है दूरिंग सोल्डरिंग तो वो एमिट करता है डिफरेंट टाइपस ओफ गैसिज डिफरेंट टाइपस ओफ हामफुल गैसिज जिसमें में जो गैसिज हैं उनका मैं आपको बता दूं HCL यानि के हाइड्रोकलोरिक एसीड है बेंजीन है इसके इलावा एसीटोन है ये जो गैसिज हैं इसके इलावा भी काफी सारी गैसिज एमिट होती है जो अगर हमारे ब्रेथ करते हुए हमारे सांस के अंदर जाएंगी तो हमारी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है जिस तरह से हम सिगरेट स्मोक करते हैं और जो इसके एफेक्ट्स होते हैं वो काफी सालों के बाद 10 से 15 साल भी लग जाते हैं हमें वाज़े होना शुरू होते हैं इसी तरह से सोल्डरिंग की जो स्मोक होती है उसका भी एफेक्ट होता है बट डिफरेंस इन दोनों में ये The reactor should be properly ventilated. इसके इलमाद, आपने फैन का यूज करना है, छोटा जो DC फैन वहता है, जो Computer फैन भी जिसको कहते है, वो आपने यूज करने है, जब आप सोल्डरिंग कर रहे होंगे, तो जो आपका फैन है, उस सोल्डरिंग को आपका ऋमोक आपगा लेजाए, यह वेरी करता है, परसन तू परसन बट इट कैन हैंपन तो यू तो इसके लिए आपने आप ने या आई प्रोटेक्शिन के लिए आप मास्क पहन सकते हैं आप आखों के ओपर कोई भी प्रोटेक्टिव ग्लासिज यूज़ कर सकते हैं आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा और आप भी मेरी तरह ख्याल रखेंगे शोल्डरिंग करते हुए यह वाला ख्याल वैसे मुझे भी नहीं आया था मैं भी काफी हर्से से इस फील्ड में हूँ आज मुझे बैठे बैठे ख्याल आए क्याहे यह जो श्मोक होता है that can be dangerous or not so I found that it's dangerous for our health and we should protect ourselves from soldering smoke so friends I hope के आपको वीडियो पसंद आई होगी और कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप लायक कीजिए and subscribe the channel अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो So friends, thanks for watching the video Goodbye